निव इलेक्ट्रोनिक्स लैप चैनल में आप सभी दोस्तों का मैं सुधीप हार्दीख सागत करता हूँ हायर का LED TV है इस TV में जो प्रॉब्लेम है वो मैं आपको दिखा देता हूँ अगर वीडियो आपको आच्छा लगे तो मेरे चैनल को साब्सक्राइब करके रखना चली इसको प्लागिन करते है आप देखिए पहले इसमें क्या पॉब्लेम है चली इसको पावर बे लागा देते है और मैं लाइन देता हूँ आप देखिए क्या पॉब्लेम है आप फॉलो कीजिए पॉब्लेम को फॉलो कीजिए देखिए मैंने लाइन दे दिया देखा आपने कैसा हुआ फिर से देखिए देखा आपने ब्लू स्कीन आता है चला जाता है देखिए यह ऐसा ही करता रहेगा अच्छा और एक चीज आप फॉलो कीजिए इसका जो स्टैंडबाई का लाइट है उसको देखिए आपको मैं दिखाता हूँ देखिए स्टैंडबाई का लाइट कैसा हो रहा है देखिए देखिए इसका 스DNvied का लाइट देखिए देखिए green है अभी Stenvied से रिलिस किया फिर red हो गया देखिए देखिए फिर red हो गया प्रॉड फिर Stenvied से रिलिस करेगा देखिए जैसे यह凌क्ड होStandby से ரिलिस का कोसिच कर रहा है फिरstatर सिंड़ाइ का कोसिच कर रहा है स्टेंडबाई का लाइट देखिए देखिए ग्रीन है अभी स्टेंडबाई से रिलिस किया फिर रेड हो गया देखिए देखिए फिर रेड हो गया पावार फिर स्टेंडबाई से रिलिस करेगा देखिए जैसे ही वो stand-by से release करने का कोशिश कर रहा है फिर वो stand-by कंडिशन में जा रहा है फिर stand-by से release करने का कोशिश कर रहा है दिखा आप problem मतलब friends यह जो LED TV है हायर का यह power supply तो इसमें इन हो रहा है red light आ रहा है फिर green हो रहा है green हुआ मतलब stand-by से release किया फिर वो stand-by कंडिशन में चला जा रहा है मतलब first stage में चला जा रहा है first stage क्या है power in होना red light आना second stage क्या है red light green light में convert होना इसका second stage है तो second stage में यह release करता है यह remote से release किया हुआ है इसलिए यह automatic release कर रहा है तो जो भी यह release कर रहा है तो यह stand-by कंडिशन में जा रहा है मतलब problem है तो चलिए पहले adapter का voltage को देख लेते हैं adapter में देखिए यह 12V का DC 3A का adapter है इसमें 12V आ रहा है क्या देख लेते हैं आल्टिमीटर को DC में कर देता हूँ अंदर का जो होता है वो positive है insert कर दिया है मैं power on कर देता हूँ कि 12V आ रहा है क्या देखिए पूरा 12.5 voltage है फ्लेक्ट्वेशन नहीं है adapter से ही है अब इसक्रूप खोल के इसका stand को निकल लेंगे टीवी को पूरा खोल लेते है जहां जहां इसक्रूप है आप ठीक से एक बार देख के खोल दीजिए इसको अलग कर दिया है फांड वाला फ्रेंड चली इसका एल वीडियो इसको अलग कर दिया इसको भी मैं अलग कर देता हूँ जहां जहां इसक्रूप दिया हुआ है सब खोल के motherboard को हम लोग निकल लेंगे इसका IR receiver है अभी इसका backlight का जो inverter card है इसको भी हम लोग खोल लेंगे अभी लगता है सबी खुल गया है मेरा सबी खुल गया है पुरा अलाग हो गया है स्पीकर को छोर के तो देके motherboard पुरा अलाग हो गया motherboard बेक लाइट कार्ड स्वीच पैनल लवीडियेस केबल और IR receiver यह IR receiver है देखिए इसमें IR sensor लगा हुआ है यह IR sensor है रीमोट से जो आप रिलीज करते है स्टैन्वाइस से यह IR sensor हो ही signal को यह receive करता है रिसीप करके में माइक्रो पॉसेसर में यह भेजता है इसको उपर आप एक पेपर को सटा दीजिए इसके LVDS को लागा दिया बैक लाइट का भी जैक मैने लागा दिया है यह बैक लाइट का ड्राइभर बोड है वोल्टेज को मेजरमेंट करते है वोल्टेज को मेजरमेंट करने से पहले इसका बैक लाइट को खोल देते है और देखते है कि हम लोग का जो तो स्टैन्दभई का लाइट है वो क्या रियक्शन देता है चलिए इसक बैक लाइट का का चल को खोल देता और देखे मैंने बैक लाइट का कनेक्शन खोल दिया है फिर से इसको पावर उन करते है अभी डिस्प्ले में आपको कुछ भी फ्लासिंग नहीं दिखेगा सिप इसका जो स्टैंडबाई का लाइट है इसको फॉलो करना है चली मैं पावर दे देता हूँ देखे मैंने पावर द प्रीन हुआ फिरेड हुआ मतलब बैक लाइट में कोई शॉटिंग नहीं है यह कॉनफ्रम हो गया चली यह बैक लाइट को लागा देते है और एक चीज देख लेना है कि बोड में कोई कॉम्पोनेंट जला हुआ तो नहीं है एक बार आपका अपना आखो से अच्छी तरह इसको देख लेना है नहीं कोई कॉम्पोनेंट जला हुआ नहीं है अभी हमने बोड को इस तरह सेटिंग कर लिया है देखिए बोड को इधर ले लिया है और डिस्प्ले को इधर कर दिया है ठीक है तो इसका बोल्टेज को मेजर्मेंट करेंगे अभी मैं इसका जो ग्राउ और मेरा माल्टिमीटर का जो नेगेटिव बलफ रॉब है उसको पार्मानेंटली जोड दूँगा बोल्टेज को मेजरमेंट करने के लिए और मैं देखिए इसमें बोल्ट में देखिए इधर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, गैरा, बारा, जितना भी बोल्ट में कैपासिटर है वो सब कैपासिटर में मैं भोल्टेज टेस्ट करते जाओंगा मैंने बोट का ग्राउंड पॉइंट के साथ एक वैर को जोड़ दिया यही बोट का ग्राउंड पॉइंट है इसके साथ मिया मीटर का ब्लैप पॉप को जोड़ देता हूँ अभी देखिए मैं सार्किट को अन करने जा रहा हूँ दिखे मैने circuit को on कर दिया है दिखे इसमें green light आ गया है दिखे फिर एड हो रहा है दिखे फिर green है चलिए voltage को measurement करते है दिखे पहले 12 volt को हम लोग देखते हैं digital multimeter को मैं भोल्ट रेंज में कर देता हूँ, DC भोल्ट में, देखिए माल्टी मीटर को मैं DC भोल्ट में कर दिया है, देखिए माल्टी मीटर को मैं DC भोल्ट में कर दिया है, देखिए इधर में 12 भोल्ट होगा, क्योंकि इधर में जैक इंसेट है, देखिए 12V आया देखिए इधर में एक कैपसिटर है देखिए 3.8V है इधर में एक कैपसिटर है देखिए 1.3V है देखिए इधर में भी एक कैपसिटर है इसमें भोल्टेज मेजरमेंट करता हूँ देखिए 12V है यह फ्लेक्चोशन नहीं हो रहा है देखिए इधर में 12V है इसमें भी एक कैपसिटर है इसमें भी एक कैपसिटर है जो पैनल भी सिसी है देखिए पैनल भी सिसी में देखिए मैं पैनल भी सिसी मेजरमेंट कर रहा हूँ जो एलवीडियस केबल से पैनल के लिए जो भी सिसी जाता है उसको मैं मेजरमेंट कर रहा हूँ देखिए यह मेरा पैनल भी सिसी लाइन है मतलब पैनल के लिए जो साप्लाई जाता है देखिए इस लाइन में पैणेल वी सी सी में मेरा मीटर का propte श्रेश लाधक है जब अ पैणेल स्थी लाइन में फैणेल्व स्थ्रेशिन होग लगदा पैनल में ही शॉटिंग कुछ है चली ये पैनल का जो LVDS करेक्टर है उसको एक बार खोल लेते हैं और देखते हैं के पैनल VCC लाइन में कुछ फ्लैक्सटेशन हो रहा है क्या देखिए मैंने पैनल जो LED SCABLE है उसको पूरा खोल दिया है अभी मैं SET को ON करता हूँ और देखता हूँ मेरा पैनल VCC लाइन में Voltage Flexation होता है क्या देखिए मैंने SET को ON कर दिया अभी मैं Pैनल VCC को टेस्ट करता हूँ देखिए पैनल VCC मेरा इस पॉइंट में है जो पैनल के लिए 5 बोल्ट सप्लाई जाता है देखिए 5 बोल्ट सप्लाई आ गया कुछ फ्लैक्ट्योशन नहीं हो रहा है और देखिए मेरा green light भी जल रहा है इसमें भी कुछ फ्लैक्ट्योशन नहीं हो रहा है मतलब ये standby से release हो गया देखिए 5 volt में response constant है और देखिए panel में जो backlight है panel का ओभी जल गया है देखिए backlight जल रहा है देखिए panel का motherboard में कुछ problem नहीं है backlight driver में भी कुछ problem नहीं है problem जो है panel में है तो panel को हम लोग को sorting के लिए test करना पड़ेगा Saturn को ढून लेके लिए आपको पैनलका जो ground point है मतलब पैनलका जो scalar PC भी है इसको आपको खोल लेना पड़ेगा इसमें screw किया हुआ है इस screw को खोल के आपका पैनल का जो groundbreaking leicht है मतलब ॏ पैनलका ground point है ये पैनलका ground point जो भी पैनल में ग्राउंड पॉइंट है उसके साथ एक तो तार आपको एटच कर देना है और एक मीटर के प्रॉप के साथ आपको इसका स्वाटिंग को टेस्ट करना है कॉंटिनुटी में राग के वेर को गाउंड के साथ कानेट कर दिया है और स्केलर जो पीसी भी है मतलब डिस्पले का उसको मैंने खोल लिया है तर बोट को ऐसे पलट देना है देखिए यहां पे बहुत सारा कॉंपोनेंट है पहले हम लोग कैपसिटर को शौटिंग के लिए टेस्टिंग करेंगे जितना भी एन पीसी मतलब नॉन पुलर कैपसिटर लागा हुआ है मेरा मीटर कॉंटिनुटी का रेंज में है आप सिफ साउंड को फॉलो कीजिए हारे कैपसिटर को हम लोग को टेस्ट करना है शौटिंग के लिए चली यहां से शुरू करते हैं मैं पूरा कैपसिटर सब आपको दिखाऊंगा नहीं बस थोरा करके दिखाऊंगा देखिए क्यापसिटर के एक पोल में साउंड देगा दूसरे पोल में साउंड नहीं देगा मैक्सिमाम यह होगा देखिए इस पोल में टाच करता हूँ देखिए एक नॉन पोलर क्यापसिटर है देखिए साउंड आपको सुनाई दे रहा है और मीटर में देखिए 00 आ रहा है 5.8 आ रहा है एक कुछ नहीं है देखिए यह साउंड दिया है इधर में देखिए साउंड नहीं है मतलब इसमें स्वाटिंग नहीं है अच्छा दूसरे में देखते है देखिए इधर में साउंड नहीं है इधर में देखिए साउंड है मतलब कैपसिटर का है NPC कैपसिटर में एक तरफ साउंड देगा बीप साउंड देगा दूसरे तरफ नहीं देगा अगर दूरों तरफ बीब सांट दे दिया तो कैपसिटर शॉट है देखिए इधर में और कहां कैपसिटर है चलिए हम लोग देखते है देखिए इधर में कैपसिटर है देखिए एक तरफ सांट दिया एक तरफ नहीं दिया कि शॉट नहीं है चलिए फटाफट करते हैं कि देखिए दोनों तरफ साउंड नहीं दे रहा है यह दूसरे सार्किट के लिए होगा यह कैपसिटर हमेसे एक तरफ साउंड देगा कैपसिटर कि दोनों तुस्का है देखिए हार एक जो चापसिटर मैं ने टेस्ट कर लिया किसी भी कैपसिटर में शॉटिंग नहीं है अभी चलिए फाइस बोल्ट का जो लाइन है उसको तेस्ट करते हैं ऑसको टेस्ट करते हैं 5-बोल्ट का लाइन कैसे जा रहा है जो theseo तक यह जो फ्यूज है फ्यूज के साथ फाइब बोल्ट का लाइन कानेक्ट रहेगा देखे के लिए मीटर में आप साउंद सुन सकते हैं कानेक्ट है तो तीन पॉइंट पॉइंट यह 5 बोल्ड का है पूरा कामन का फ्यूज हो के यह निकल जाता है देखिए अभी फ्यूज होके यह कहा जा रहा है यह हम लोग को देखना पड़ेगा आप सिर्फ साउंड के और ध्यान दीजिए देखिए फ्यूज होके यह फाइब बोल्ट कहा जा रहा है देखिए फ्यूजों के 50 आपको दूदना पड़ेगा कहां कहां यन 5 वोल्ट जारा है देखी एधर नहीं जा रहा ही इधर जारा है 500 प्यूजों मतल इस अपनेध़ त्रॉएटर में 5 वोल्ट है तो थीक है अच्छा ákार कहां जा रहा है कर a about कि यहां पर भी नहीं जा रहा है । डी सी डी सी आइसी में फाइब बोल्ट जा रहा है अच्छा और वरते हैं देखिए यह डी सी डी सी आइसी है यह दियसी डी सी आइसी का आजपेस में आपको फ़ाई भोल्ट ढूनना है दिखिए देखिए इधर में फाइब बोल्ट आया हुआ है देखिए साउंड आप सुन रहा है इधर में फाइब बोल्ट आया हुआ है और आसपास में भी देख लेते है देखिए इस पीन में फाइब बोल्ट आया हुआ है देखिए इधर में दो सेमी कॉंडक्टर लगा हुआ है मॉस्पेट बोले चाहे ट्रांजिस्टर बोले जो भी है इसमें देखते है फाइब बोल्ट आया क्या देख लेते है हाँ इसमें फाइब बोल्ट आ रहा है इसमें भी आ रहा है इसमें नहीं आ रहा है बस इसमें आ रहा है अच्छा तो फाइब बोल्ट मेरा इस ट्रांजिस्टर में आ रहा है इस रेगुलेटर में आ रहा है इस ट्रांजिस्टर में भी आ रहा है फाइब बोल्ट पूरा सार्कित में देख लिया कहां कहां फाइब बोल्ट जाता है आपको भी वैसे देखना है कहां कहां फाइब बोल्ट जाता है क्योंकि जो sorting का matter होता है वो बहुत ही typical matter होता है इसमें sorting हो रहा है कुछ IC हो सकता है transistor हो सकता है MOSFET हो सकता है कोई voltage regulator हो सकता है जो sorting हो रहा है तो आपको sorting को ढूनने के लिए और 3.3V का regulator है उसको हम लोग खोल देंगे यह 3.3V का regulator इसको हम लोग खोल देंगे ताके 3.3V का लाइन जो है वो टीकॉन IC से अलग हो जाएगा फिर DC-DC IC का लाइन रहाएगा तो देखेंगे फिर 5V drop होता है क्या 3.3V का regulator को खोल देंगे 3.3V का regulator है उसको हम लोग hot gun के मदद से उठा लेंगे 3.3V का regulator को हमने उठा लिया है मदर बोट को मैंने पैनल के साथ जोड दिया है अभी इसका पावर अन कर देता हूँ देखिए देखिए मैंने पावर अन कर दिया है देखिए रेड लाइट आ गया ग्रीन हुआ स्टेन बैट से रिलीज हुआ चलिए अभी वोल्टेज को मेजरमेंट करता है देखिए टेन बैट से रिलीज हो गया फिर से रेड यह नहीं हो रहा है अच्छा देख लेते हैं डिसी डिसी आइसी में हलका सा हाथ देखे के आइसी ही ठोड़ा है क्या हलका सा हाथ देखे देखना है आपका VGH, VGL यह भोल्टेज भी आपको टेस्ट करना है तो VGH, VGL, VCOM, VDD यह आपको टेस्ट करना है अभी देखिए DC to 5 V में कोई फ्लेक्चोशन नहीं हो रहा है अभी चलिए इस क्यापसिटर का पॉजिटिव में हम लोग भोल्टेज देख सकते हैं क्योंकि यह तो पॉजिटिव है, पॉजिटिव लिका हुआ है मतलब DC है इस क्यापसिटर में पॉजिटिव में 5 V आ रहा है, ओके इधर में और एक क्यापसिटर है जिसका पॉजिटिव इधर ही है इसमें देखते कितना वोल्टेज आ रहा है देखिए इसमें 13 V आ रहा है, यह ABDDV बोल्टेज है यह 13 V किया है, ABDDV बन रहा है ABDD जब बन रहा है मेरे को राखता है VGH, VGL ये सब भी बन रहा है देखिए ABDD भोल्टेज हम को मिल गया analog voltage drain drain ABDD भोल्टेज अच्छा अभी चलिए VGH भोल्टेज को ढूमते है कहाँ पे VGH भोल्टेज होगा इधर में ही होगा DC-DC IC के आसपासी होगा देखिए ये वाला कैपसिटर में देखते है कि इतना भोल्टेज दिखाता है आपको कैपसिटर का जो दो पोल हता है NPC उसमें आप देख सकते हैं देखिए एक पोल में आप देखिए कुछ भोल्टेज नहीं दिखा रहा है अगर दिखाएगा तो मैं मीटर में आपको दिखा दूँगा देखिए इधर में 30 भोल्ट दिखा रहा है देखिए मैं दिखाता हो देखिए इस के आपसिटर में देखिए बहुती साबधनी से आपको टाच करना है जब आप मीटर का प्रॉप को टाच करें तो आप देख ले कि प्रॉप कहां आप टाच कर रहा है आस पास में कुछ कॉम्पोनेंट तो नहीं है क्योंकि इधर में मानिये पॉजिटीव वोल्टेज आए पास में यह क्यापसिटर लागा है उसका ग्राउंड है वो टाच हो गया तो आपका गया पूरा डिसी डिसी आईसे फायर हो जाएगा तूरंदी फायर हो जाएगा एक दो एक मिनिट आप दीवान भोल्टेज दीखार मतलब थार्टी वल्ट मतलब विजी एज भोल्टेज है तो यह भी डिडिडी मिल गया जूर आभी मुझे भी अफ भॉल्टेज को ढुन्ण को डूनना है घी ओफ यह जो कैपसिटर है इसमें देखते कितना भोल्टेज दिखाता है देखिए ये वाला जो क्यापसिटर है वो वी जी अफ वोल्टेज है वी अफ देखिए माइनस 6 वोल्ट वी अफ वोल्टेज हमको मिल गया माइनस 6 वोल्ट चा अभी वी कम वोल्टेज ढूनना है वी कम वोल्टेज की इतना होता है वी कम वोल्टेज जो एवी डी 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 वोल्टेज ह होता है। उस भोल्टेज का आधा होता है मतलब AVDD Vोल्टेज आगा 13 वोल्ट हुआ तो भीकमज्वोल्टेज 6.5 फोल्ट होगा।iony तो AVDD VOTEज से ही वी रेफॉरेंस VOLTES Vコम worthेज बनाता है। इस टिकन बोलक को तोरा पलाट देत है। उस साइड मे Haz ou यह स्काद टो इसका टीकॉन पोर्सों अलाग हो जाता है और DC-DC अलग हो जाता है, क्यूंकि इसमें DC-DC IC जब 5 वोल्ट मिलेगा तो फटक से हो अपना भोल्टेज सब बनाने लग जाएगा 3.3 वोल्ट रेगुलेटर से टीकॉन को सप्लाई दिया है, कभी-कभी किसी स्केलर बोल्ट में ऐसा भी रहता है कि DC-DC IC से ही 3.3 वोल्ट और 1.2 वोल्ट बना के फिर टीकॉन IC को सप्लाई दिया जाता है पर इसमें ऐसा नहीं है, टीकॉन IC को जो सप्लाई दिया जाता है, वो 3.3 वोल्ट रेगुलेटर से सेपरेट करके दिया गया है यह अच्छा बात है पैनल के लिए, काम करने में भी सुविदा होता है यह 3.3 वोल्ट का नया रेगुलेटर है, जिसको मैं स्केलर PC में लगाऊंगा और टीकॉन बोट के लिए 3.3 वोल्ट सप्लाई चला जाएगा पर हमेशा आप एक चीज़ याद रखिए, जब भी आप 3.3 वोल्ट का रेगुलेटर लगाए तो हो सकता है बाजर से लाया गया रेगुलेटर का बोल्टेज जादा निकल रहा है या कम निकल रहा है, कुछ भी हो सकता है आपको अगर ज़्यादा वोल्टेज निकल गया तो टीकॉन आइसी को फायर होने से कोई नहीं रोख सकता है तो इसलिए पहले आपको टेस्ट करना है कि इसमें 5 वोल्ट देने से 3.3 वोल्ट निकल रहा है गया यह टेस्टिंग आपको पहले कर लेना है देखिए मैं आपको दिखा देता हूं इस रेगुलेटर जो आइसी है इस रेगुलेटर आइसी का यह बात आप हमेशा ध्यान रखिए देखिए इस आइसी का जो एक नमबर पिन है वो ग्राउंड है दो नमबर पिन जो है इसका आउटपूट है मतलग यह दो नमबर पिन है यह इसका दो नमबर पिन है सेम पिन है यह यह आउटपूट है और यह इसका इनपूट है 5 वोल्ट का तो 5 वोल्ट इसमें इन होगा जब गाउंड मी लगा तो फाइब वोल्ट को ड्रॉप करके 3.3 वोल्ट में आउट कर देगा तो इधर से 3.3 वोल्ट आउट हो रहा है क्या है ओ देखने के बाद ही आपको इसको PCV में पूरा माउंड कर देना है चलिए देखते हैं देख लेते हैं 5 वोल्ट इसमें देखे 3.3 वोल्ट आउट होता है क्या आप बाहर से किसी एड़प्टर से भी इसमें 5 वोल्ट दे सकते हैं फोर बोल्ट दे सकते है फोर पॉंट फाइब दे सकते है ठीक है शीक्स बोल्ट भी दे सकते है पर ज्यादा नहीं दीजिए दस बोल्ट बारा बोल्ट नहीं दीजिए क्योंकि तो थी पॉंट थी बोल्ट का है पास से छे बोल्ट तक आप इसमें दे सकते है फोर पॉंट फा देखिए फ्रेंड्स मैं स्केलर PCV में 3.3 बोल का रेगुलेटर माउंट कर दे रहा हूँ सोल्डरिंग आयरन के मदद से फिर माउंट करके इसका सब मादर बोर्ट और जो और भी कनेक्शन है वो सब मैं करके फिर सेट को मैं अन करूंगा फिर देखते हैं क्या रेजल्ट यह देता है हमेशा आप रेगुलेटर को एक बार बोल्टेज को टेस्ट करके फिर ही मादर बोर्ड में इंस्टल कीजिए मतलब 3.3 वोल्ट यह आउट कर रहा है क्या वो देखने की बाद ही इसको इंस्टल कीजिए फिर साब सुत्र कर लिजिए तो काम अच्छा बनता है देखिए फ्रेंड्स हमारा टीवी पूरा रेडी हो गया अभी देखिए इसमें स्क्रीन भी आ गया है पहले फ्लास होता था अभी इसका डिस्प्रे में कोई भी ब्लिंकिंग नहीं है ऐसे वीडियो को देखने के लिए निव इलेक्ट्रोनिक्स लैप से जुरे रही है और देखिए हमारे होम आपलाइंस रिपेरिंग लिएटेड और भी वीडियो थैंक्यू दोस्तों